Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको लाइलिन के साथ सूट की कटिंग बताऊंगी कि जब भी सूट में इस तरह का कोई डिज़ाइन हो और इसमें अस्तर हो तो उसकी कटिंग कैसे की जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो देखिए, ये रहा हमारा जो सूट का फैब्रिक है। इसके फ्रंट नेक पे डिज़ाइन दी हुई है और बाकी ये जो है ऑर्गेन्जा मटेरियल है। तो इसमें हम लोग जो है अस्तर नहीं, यानी हम लोग इसमें बटर सिल्क फैब्रिक यूज़ करेंगे, क्योंकि जब भी अगर आप नेट वाले या, या फिर इस तरह के ऑर्गेन्जा मटेरियल जब भी बनाएं तो आप उसमें अस्तर की जगह पर बटर सिल्क फैब्रिक ज़रूर लगाएं। इससे जो है आपके कपड़े का एक ग्लेज रहेगा और इसमें एक अलग सी चमक आएगी। सबसे पहले हम लोग लेंथ इसमें नाप लेंगे कि कितना लेंथ है और हमें कितना चाहिए, क्योंकि नेक की तरफ से हम इसको कट नहीं कर सकते। ये रहा फैब जो फैब्रिक है हमारा अस्तर वाला, मैंने इसको चार फोल्ड किया है देखिए, ताकि एक ही साथ हम लोग इसके बैक और फ्रंट दोनों की कटिंग कर सकें। इसको मैं इस तरह से पिन से अटैच कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पर लेंथ लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, लेंथ जो भी आपका हो आप उसमें टू इंच एक्स्ट्रा ऐड करें सिलाई के लिए, और इसके बाद आपको माइनस थ्री करना है। तो फोर्टी थ्री में से मैंने थ्री इंच माइनस किया यानी फोर्टी। तो जो भी अस्तर हमें कट करना है ये हमारी फोर्टी इंच की होगी। आपकी लंबाई जितनी भी हो, आप जिस इंच का भी सूट कट करें आप उससे तीन इंच माइनस करके ही इसका अस्तर कट करें। इसके बाद मैं यहाँ पर शोल्डर ले रही हूँ। शोल्डर हमारा साढ़े छः इंच है, क्योंकि एक थर्टी फोर इंच का मैं सूट बना रही हूँ। और यहाँ आर्म होल भी हम साढ़े छः इंच ले लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप सूट की कटिंग और इसकी सिलाई पूरी डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो आप मेरे पिछले वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। अब देखिए, मैं यहाँ से चेस्ट लूँगी। तो चेस्ट हमारा नाइन इंच है, यानी ये थर्टी फोर है तो मैं नाइन इंच पे सिलाई लगाऊंगी और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए ले रही हूँ। आप मार्जिन दो इंच या उससे कम भी रख सकते हैं, मैं डेढ़ इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पर चौदह इंच पे मैंने निशान लगाया है। ये मैं कमर के लिए फिटिंग्स रख रही हूँ, तो ये जो भी चेस्ट हो उससे एक इंच कम रखनी है। अब ये बीस इंच पे मैं आसन के लिए यहाँ पर मार्क कर रही हूँ। आप ये मार्किंग जो है अपने लेंथ के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अब जो नीचे का घेरा यानी वो आपको कितना रखना है, तो मैं यहाँ पर ट्वेल्व इंच रख रही हूँ।
और बस इन लाइन को आपस में इस तरह से शेप दे देना है। सूट बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स, आप इजीली किसी का भी सूट जो है बना सकते हैं। और अगर कपड़े से माप लेकर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं जल्द ही वीडियो लेके आऊँगी। प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि उसकी वीडियो आप लोग को देखनी है या नहीं। अब देखिए, ये हमारा जो फ्रेंड्स, ये हमारे नीचे का आसन का जो है ये शेप है। और फिटिंग्स देने के लिए मैंने देखिए पहले जो निशान लगाया था, इसमें हमें एक गोल शेप भी लगानी है। और फिटिंग्स के लिए हम लोगों ने डेढ़ इंच का मार्जिन रखा है, बस उसी पे जो है इस तरह से हमें निशान लगाते जानी है। कुछ इस तरह का जो है ये शेप होने वाला है सिलाई होने के बाद। अब हम लोग इसको कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, सूट में सबसे इम्पॉर्टेंट है चेस्ट, वेस्ट और ये आसन। ये तीनों आपको सही से रखना है, सही से मेजरमेंट करना है। अगर आप इन तीनों को अच्छे से करते हैं तो आपकी सूट की फिटिंग्स एकदम परफेक्ट आएगी। अब हम लोग इसको कट कर लेंगे। अंदर वाली सिलाई पे हमें कट नहीं लगाना है क्योंकि वो हमारे जो है फिटिंग्स के लिए है और ये हमारी मार्जिन है। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हमारा दोनों पार्ट फ्रंट और बैक दोनों एक साथ कट के रेडी हो चुका है। अगर आप बैक में चेन लगा रहे हो तो आप इस तरह से मत कट कीजिएगा, उसके लिए भी मैंने अपने चैनल पे अलग से वीडियो बनाई है, आप जाकर ज़रूर देखिए। तो ये रहा हमारा जो फैब्रिक है फ्रेंड्स। अब नेक का डिज़ाइन प्रॉपर सेंटर में आए, इसके लिए मैं एकदम सेंटर से इसको फोल्ड करूँगी और एक पिन लगा लूँगी ताकि डिज़ाइन एकदम प्रॉपर सेंटर में आए, क्योंकि अगर ये डिज़ाइन सेंटर में नहीं आएगी तो सूट का पूरा लुक ख़राब हो जाएगा, चाहे फिटिंग्स जितनी भी अच्छी क्यों ना हो, पर वो फिर अच्छी नहीं लगेगी। कपड़े को अच्छी तरह से सेट करते हुए, डिज़ाइन को एकदम सेंटर में रखते हुए हम लोग अपने अस्तर को इसके ऊपर बैठा लेंगे। तो जब भी अस्तर बैठाए तो उसको आप नेक से इस तरह से सेट करें। देखिए कुछ इस तरह से मैं नेक से इसको सेट कर लूँगी और नीचे की तरफ आप तीन इंच कपड़ा रखकर ही इसको कट करें।
तो देखिए मैं यहाँ पर तीन इंच ले रही हूँ और नीचे की तरफ इस तरह से निशान लगा लूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम अस्तर और मेन फैब्रिक को एक जैसा ही लेंथ रखेंगे तो बाद में इसकी फिटिंग्स जो है एकदम अच्छी नहीं आएगी, नीचे से इसमें बहुत ज़्यादा खिंचाव आएगा। तो इसलिए आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि मेन फैब्रिक और अस्तर में तीन इंच का गैप ज़रूर हो। अब इसी तरह से इसको हम लोग कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर ये हमारा फ्रंट पार्ट जो है कट के रेडी हो चुका है और इसकी जो बॉर्डर है मैं बाद में इसको अटैच कर दूँगी। अब आप देखिए फ्रेंड्स, एकदम जो है हमारा डिज़ाइन जो है पूरे सेंटर में आया है। अगर आप इस तरह से कटिंग करेंगे तो आपका भी डिज़ाइन प्रॉपरली जो है सेट होगा एकदम सेंटर में। और अगर आप पिन नहीं लगाते हैं तो डिज़ाइन एकदम टेढ़ा मेढ़ा से आ जाएगा। ये हमारा फ्रंट पार्ट है। कुछ इस तरह से जो हम लोग इसके साथ इसकी सिलाई लगाएंगे। अब जो है फ्रेंड्स सेम इसी तरह से मैं फ्रंट पार्ट को बैठाकर ही बैक पार्ट की कटिंग करूंगी। अब हमें इसके अस्तर से कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम फ्रंट और बैक को एक जैसा ही रखेंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सबको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ उसके लिए भी आप लोग कमेंट कीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। साथ ही फ्रेंड्स इस सूट का नेक कैसे मैं बनाऊंगी, कौन से इजी ट्रिक के साथ, इसको देखने के लिए कल के वीडियो में ज़रूर आइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।